हेलो फूडीज, वेलकम टूरा स्मोई का स्वाथ, कैसे हैं आप सब होप करती हूँ, आप सब बहुत अच्छे हूँ के अपना और अपनों का ख्याल रखिए आज जो आप लोग के साथ पराटे की रेसिपी शेयर करने के लिए जा रही हूँ वो बहुत ही फ्लेवरफुल सा है और इसका जो आटा मेंने गूदा है, वो बहुत ही स्पेशल डंग से गूदा है तो इसलिए कैसे वो आटा बनाया है और इसमें क्या मसाला हमने यूज किया है, क्यों ये इतना डिफरेंट है नॉर्मल पराटे से उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा बिना स्किप किये हुए और आप देख करके आपको लग रहा हो का कि तब फ्लेकी सा हमारा ये पराठा बना है और इसमें हमने जो जो टिप्स और ट्रिक्स इसमें यूज किये वो सब आपनों के साथ शेर की है कैसे आप गेहू के आटे में मैदे वाला सुआद ला सकते हैं, बजार वाला पराठे का सुआद ला सकते हैं तो ये सारी चीज़ों को जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा और हाँ फ्रेंज आप लोग ध्यान रखेगा कि जो जो चीज में बता रही हो बिल्कुल उसी तरीके से इस आटे को गूधियेगा तो चलिए पहले बड़ा सा बोल ले लीजे उसमें डाल दीजे दो कब गेहूं का आटा इसमें मैंने डाल दिया है एक चमच नमक और दो चमच पिसीवी चीनी आप साबू चीनी भी ले सकते हैं लेकिन मैंने पिसीवी चीनी ली है अब इसमें थोड़ा सा गड़ा कर लीजे और इसमें हम डाल देंगे 3-4 cup बिल्कुल खौलतावा पानी, बिल्कुल boiling water इसमें हमको डालना है, एकदम खौलतावा पानी लीजेगा, उसको डालेंगे, हाथ बिल्कुल नहीं लगाईएगा, क्योंकि आटा इस ट्राइम बहुत हाथ लगा सकते हैं, तब हम इसमें normal water लेंगे, बिल्कुल normal water लेना है, ना थंडा होना चाहिए, ना गरम होना चाहिए, ना गुनगुना होना चाहिए, normal water से हम बिल्कुल soft सा आटा लगा लेंगे, जब आप इसका आटा लगा रहे होंगे तो आपको जो है, थोड़ा सा चि थोड़ा सा डो तेयार करते हैं थोड़ा चिपचिपा सा वो होता है गरम पानी और आटे को मिक्स करके वो जब थोड़ा सा नॉर्मल हो जाता है तब हम उसको आटे में मिक्स करते हैं जो एक्स्ट्रा अटा होता है उसमें मिक्स करते हैं और फिर हम अपनी ब्रेट का डो तेय तो इसलिए इसमें इसमें इस्ट बगरा का यूज नहीं किया है आटा आटा आपको इस तरहें डेख के लग रहा होगा कि कितना चिपचिपा सा है लेकिन अभी हम इसमें जैसे ब्रेड में स्ट्रेच इन फोल्ड का मेथड यूज करते हैं वही मेथड हम इसमें यूज करेंगे इस आटे को सौफट करने के लिए और इसमें इक्स्ट्रा इलासिस्ट इलाने के लिए तो इसमें ग्लूटन इंक्रीस करने के लिए हम इसको स्ट्रेच इन फोल्ड मेथड करेंगे एक ब और कम से कम साथ से दस मिनिट तक इस आठे पे आपको वर्क करना है काम करना है तब आपका आठा बिल्कुल चिकना हो जाएगा आपका हाथ और बोर्ड अपने आपसे ये छोड़ने लग जाएगा देखिए जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा है बिल्कुल इसी तरीके से क आइए का ना तो पराठे बहुत फ्लेकी बनेंके बहुती क्रिस्पी बनेंके और साथी साथ उसमें इलास्टिसिटी भी बहुत जादा होगी तो जैसे बजार वाले जो पराठे होते हैं वो मैदे के बनते हैं लेकिन हम वही काम अपने आठे के साथ भी कर सकते हैं अगर आ के salt यूज करें वो बहुत कम यूज करें के unsalted butter यूज करिए का तो आप और थोड़ा डाल सकते हैं जो हम यह batter बनाने जा रहे हैं जो मिक्षर बनाने जा रहे हैं इसको आप butter में ही बनाईए का आठ से दस लेसुन की कल्या ले लीचे का लेसुन थोड़ा जादा लीचे का और इसको हमें तब तक पकाना है जब तक वो थोड़ा सा ब्राउन कलर में ना होने लग जाए फिर हमने इसमें तीन साबूत लाल मिच औ और एक बड़ा चमच जो साबू धनिया होती है वो डाल दी है और इसको अच्छी तरीके से पकने दिया है धनिया और मिच डालने के बाद ज्यादा देर तक नहीं पकाईएगा गैस को ओफ कर देंगे थोड़ा सा नमक और बहुत चुटकी बर हल्दी इसमें डाल देंगे और इसको अब हम रख देंगे ठंडा होने के लिए जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाएगा तब हम इसको एक मिक्सी जार में डाल करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे ये आपके ओपर डिबेंड करता है कि आपको कैसा पेस्ट अच्छा लगता है मुझे थोड़ा सा दर तरह पेस्ट है आप जाए तो इसको फाइन पेस्ट बिलकुल इसका तयार कर सकते हैं इस तरीके से मैंने इसका पेस्ट तयार कर लिया है अब हम अपने आटे को देखते हैं आटा बिलकुल अच्छी तरीके से सेट हो चुका है बिलकुल अच्छा सा सेट हो चुका है अब ह बनाएंगे 11 size ball बनानी और इसके बाद इसको हमें बिल्कुल पतला पतला बेल लेना है और हमें 7 रोटियां तयार करनी है अपने प्राठे के लिए नormally इस तरीके का लच्छा प्राठा आप लोग कई बार देख चुके हैं और मैं भी कई बार इस तरीके का प्राठा शेर कर चुकी हूँ बढ़ तब भी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ इस तरीके से आप बिल्कुल पतली रोटी बेल लेंगे और इसके बाद जिस ब कर ली हैं अब इन रोटियों के उपर जो हमने पेस्ट बना करके तियार किया था जो मसाला बना के तियार किया था वो हम इसके उपर स्प्रेट करेंगे मेरी जो मिर्ची थी फ्रेंज वो हलकी तीखी है तो मैंने इसलिए तीन ली है आप ध्यान रखे का आपको जैसा तीखा पसंदो आप उस तरीके से मिर्चिया डालिएगा इसमें बस इस तरीके से ही करते वे हम सारी रोटियों के उपर अपना जो पेस्ट ह वो फैला लेंगे मेरा पेस थोड़ा दरदरा मैंने बनाया इसलिए मैं हाथ से स्प्रेट करी हूँ अगर आप एकदम फाइन पेस्ट तैयार करें तो आप स्पून या अपने उससे ब्रश से भी इसको आप स्प्रेट कर सकते हैं सारी रोटियों पे मैंने अच्छी तरीके से फैला लिया है बिल्कुल जो मसाला हमने बना करके तयार किया था न हो हमारा एकदम एकुरेट ये साथ रोटियों में लग गया है अगर आपको प्राठे और बनाने हो तो आपको ये कौंटिटी और भी बढ़ा सकते हैं मेरा जो ये मैंने साथ रोटियों का लॉक तयार क जिससे कि हैंडल करना इजी हो जाए क्योंकि अंदर बटर है और बटर भी हमने उसको पिस दिया है उसको फेट दिया है तो वो तोड़ा सा क्रीमी सा टेक्शर हो रहा है तो अगर आप एक ही साथ करेंगे तो हैंडल करना मुश्किल हो जाएगा अब हम इसको जो है दो में कर लेंगे तो टोटल हमारे चार पराठे बन करके तयार होंगे अब इस तरह से सेलेंड्रिकल रखते वे आगे की तरफ हतेली बढ़ाते वे हम इसको प्रेस करेंगे अगर आपने उसी के साथ एकदम सीधे सीधे प्रेस कर दिया तो आपकी लेयर अच्छी नहीं आगे की तरफ खिसकाते वे तब इस लोई को आप प्रेस करिएगा सूखा आटे से डस्ट करिए और बहुत हलका हाथ चलाते वे हमको इसका थोड़ा सा मोटा और छोटा प्राठा तयार कर लेना है प्राठा मेरा क्योंकि जिस तरीके की आपकी लोई का साइज होना उस तरह इसे रखेगा बस ध्यान ये रखेगा प्राठी को बहुत जादा बेलियेगा नहीं और पतला नहीं बढ़ाएगा थोड़ा सा मोटा रहेगा तभी ये फ्लेकी सा आएगा और इसमें जो लेयर्स है वो अलग-अलग पता चलेंगी तब चड़ा दीचे और थोड़ा सा ग्र प्राठी का बहुत सारी वराइटी आपको इसमें मिलेगी और ये बस देखिए हमारा प्राठा दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिग्या है इसको उतारिए वैसे तो ये प्राठा साधा ही खाने में बहुत अच्छा लगता है गरम-गरम चाय बनाईए और प्राठा खा ली बच्छे बड़े मन से खाएं कि इसके साथ आपको किसी भी अचार या चटनी की जरूरत नहीं है मैंने मिल्चे के अचार के साथ सब किया है बट ये प्राठा ऐसी बहुत अच्छा लग रहा था मेरे बच्छों ने तो ऐसी ही खा लिया आप चाये तो जब आप ट्रेविल किया है कि नहीं किया है तो अभी के अभी कर लिजे इतनी इंट्रेस्टिंग और अच्छी रेसेपी के साथ रेसेपी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट और शेयर करना नहीं भूलिएगा बबाई टेक केर थैंक यू